Hlo Friends, this is Khayati Sethi. Welcome to your own YouTube channel Satguru Institute. I hope you all are fine. So friends, आज हम मेन कोर्स बुक का Lesson-7 The making of the earth के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने Lesson-7 को कंप्लीट कर लिया था। जिन्होंने अभी तक Lesson-7 नहीं किया है वो कर लीजिए। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell icon को प्रेस करना ना भूलिए। आप टेलीग्राम पर SATGURU INSTITUTE चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इस चैनल पर आपको सभी चैप्टर्स की वीडियोस के लिंक और चैप्टर्स की पीडीएफ फाइल्स मिल जाएंगी। आप SATGURU INSTITUTE को इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स करेंगे और उसके बाद हम लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। तो चलिए देखते हैं हमारा फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट आर प्लैनेट्स? ग्रह क्या हैं? सो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आपको 2013 के बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है। सो प्लीज़ आप इसे ध्यान से समझिए। A body that revolves around a star is called a planet. So friends, एक ऐसी बॉडी, एक ऐसा पिंड जो तारों के चारों ओर घूमता है उसे हम ग्रह कहते हैं, प्लेनेट कहते हैं। For example, the sun is a star and the earth revolves around it. उदाहरण के लिए सूर्य एक तारा है और धरती सूरज के चारों ओर घूमती है। Thus earth is a planet of the sun. इस प्रकार से पृथ्वी सूर्य का एक ग्रह है, पृथ्वी सूर्य का प्लेनेट है। Question number 2, define solar system. सौर मंडल को परिभाषित कीजिए। सो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी आपको 2015 के बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है। तो चलिए देखते हैं। The solar system means the family of the sun. So friends, सौर मंडल का अर्थ है सूर्य का परिवार, सूर्य की family. This includes the sun, its planets and the satellites of these planets. So friends, solar system में तीन चीजें शामिल होती हैं। कौन-कौन सी? सबसे पहला सूरज, जो कि सभी ग्रहों का फादर है, सभी प्लैनेट्स का पिता है। सेकंड, प्लैनेट्स यानी कि ग्रह, एंड द सैटेलाइट्स, ग्रहों के उपग्रह भी इसमें शामिल होते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सबको पता है कि सोलर सिस्टम में एट प्लैनेट्स हैं, जिसमें से एक प्लैनेट है हमारी धरती, हमारी अर्थ। जो अर्थ है वो सूरज के चारों ओर चक्कर लगाती है और वो एक सूरज का ग्रह है। वैसे ही जो मून है, जो चंद्रमा है, वो धरती के चारों ओर चक्कर लगाता है और चंद्रमा धरती का उपग्रह है, सैटेलाइट्स है। सो फ्रेंड्स, जैसे धरती का अपना उपग्रह है चंद्रमा, वैसे ही सभी ग्रहों के अपने अपने उपग्रह हैं, अपनी अपनी सैटेलाइट्स हैं। इन सभी को साथ मिलाकर बनता है सोलर सिस्टम, सौर मंडल। I hope आपको दोनों क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गए होंगे। तो चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा थर्ड क्वेश्चन है, how can you distinguish between planets and stars. So friends, इसमें ये पूछा गया है कि आप ग्रहों और तारों के बीच अंतर कैसे कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी आपके 2015 के बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है। सो फ्रेंड्स, मान लीजिए कोई भी आपसे ये पूछ लेता है कि ग्रहों और तारों के बीच हम कैसे अंतर कर सकते हैं, तो हम क्या जवाब देंगे? तो हम ये जवाब देंगे, stars twinkle while planets do not. तारे टिमटिमाते हैं जबकि ग्रह नहीं टिमटिमाते। This is the real way to distinguish between planets and stars. So friends, यही एक सही ढंग है जिससे हम ग्रहों और तारों के बीच अंतर कर सकते हैं। Question number four, why do the stars twinkle? So friends, हमने ये तो बता दिया कि तारे टिमटिमाते हैं और ग्रह नहीं टिमटिमाते, लेकिन अगर सामने वाले ने ये पूछ लिया कि तारे ही क्यों टिमटिमाते हैं, तो हम क्या जवाब देंगे? तो हम ये जवाब देंगे, like the sun stars are also fireballs. हम ये कहेंगे कि सूरज की तरह ही तारे भी आग के गोले हैं। As their rays pass through different layers of the atmosphere, जैसे जैसे तारों की किरणें एटमॉस्फेयर यानी कि वायुमंडल की डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स अलग अलग परत से गुजरती है, दे अपीयर टू फ्लिकर, वे हमें झिलमिलाहट यानी कि टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। सो फ्रेंड्स, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको अब अच्छे से समझ आ गया होगा कि ग्रह और तारों के बीच कैसे अंतर कर सकते हैं और तारे ही क्यों टिमटिमाते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, how was the earth formed? पृथ्वी कैसे बनी यानी कि पृथ्वी का निर्माण कैसे हुआ। सो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी आपको 2013 के बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है।
Earth came out of the sun. So friends, यह हमने लेसन में भी पढ़ा था कि एस्ट्रोनॉमर्स का बताना है कि बहुत पहले समय सूरज का एक छोटा सा टुकड़ा उससे अलग हो गया, उससे बाहर निकल गया और उसे हम आज धरती के नाम से जानते हैं। Initially it was very hot. So friends, जब पृथ्वी सूरज से बाहर निकली तो पृथ्वी बहुत ही ज़्यादा गर्म थी। It took millions of years to cool down. धरती को ठंडा होने में लाखों साल लग गए। सो फ्रेंड्स, जब धरती गर्म थी तब धरती पर ना ही कोई मनुष्य, ना ही कोई पशु, ना ही कोई पेड़ और ना ही कोई पौधा इस पर जीवित रह सकता था। अगर कोई भी जीव जंतु धरती पर जीवित रहता तो वो जल जाता, भस्म हो जाता। Question number six, how were oceans and seas formed? So friends, अब हमें ये तो पता चल गया कि धरती कैसे बनी, धरती का निर्माण कैसे हुआ। अब हमें ये जानना है कि महासागरों और समुद्रों का निर्माण कैसे हुआ। तो इसका आंसर है to begin with the earth was too hot. So friends, जैसे कि हमने अभी पढ़ा है कि जब धरती का निर्माण हुआ था तब धरती बहुत ही ज़्यादा गर्म थी। When it cool, all the water vapour in the air condense into water. So friends, जब पृथ्वी ठंडी हो गई तो हवा में मौजूद सभी जल वाष्प कण पानी में घुल गए। It came down as rain, और ये बारिश के रूप में नीचे आए। It rained heavily, जमकर वर्षा हुई। All the hollows of the earth were filled. So friends, इतनी तेज बारिश हुई, इतनी तेज वर्षा हुई कि धरती के सभी विशाल गड्ढे बारिश के पानी से भर गए थे। Thus oceans and seas were formed, और इस तरह से महासागरों और समुद्र का निर्माण हुआ। सो फ्रेंड्स, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको धरती, महासागरों और समुद्र का निर्माण कैसे हुआ, कैसे बने, ये दोनों क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गए होंगे। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, why does the moon look bigger than the stars? So friends, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि चंद्रमा तारों से बड़ा क्यों दिखता है। सो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी आपको 2016 के बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है।
The moon look larger than the stars because it is very close to the earth. So friends, चंद्रमा हमें बड़ा इसीलिए दिखाई देता है क्योंकि चंद्रमा पृथ्वी के बहुत नज़दीक है, पृथ्वी के बहुत पास है, जबकि स्टार्स पृथ्वी से बहुत दूर हैं, इसीलिए हमें स्टार्स बहुत छोटे दिखाई देते हैं और चंद्रमा हमें बड़ा दिखाई देता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स फिनिश होते हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको सभी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन और इंस्टाग्राम में बता सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, what are planets, define the solar system. So friends, ये क्वेश्चन भी आपको 2017 के बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है। सो फ्रेंड्स, अगर आपने शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स अच्छे से समझे हैं तो आपको याद होगा कि फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन यही था, what are planets, define solar system. इन दोनों क्वेश्चन को कंबाइन कर कर लॉन्ग क्वेश्चन बनाया गया है। सो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए इसे हम दोबारा से कर लेते हैं। तो चलिए देखते हैं। A body which revolves around a star is called a planet. So friends, एक ऐसा पिंड, एक ऐसी बॉडी जो तारों के चारों ओर घूमती है उसे हम प्लेनेट कहते हैं, ग्रह कहते हैं। For example, the sun is a star and the earth revolves around it. उदाहरण के लिए सूर्य एक तारा है और धरती सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। Thus earth is a planet of the sun. इस प्रकार से धरती सूर्य का ग्रह है, धरती सूर्य का प्लेनेट है। The solar system means the family of the sun. सौर मंडल का अर्थ होता है सूर्य का परिवार, सूर्य की family. This includes the sun, its planets and the satellites of this planet. So friends, सौर मंडल में तीन चीज़ें शामिल हैं। एक तो सूरज, जो कि सभी ग्रहों का फादर है, सभी प्लैनेट्स का पिता है। सेकेंडली प्लैनेट्स, जिसे हम ग्रह कहते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सबको पता है कि सोलर सिस्टम में एट प्लैनेट्स हैं, जिसमें से एक प्लैनेट है हमारी धरती, हमारी अर्थ, जिसका उपग्रह है चंद्रमा।
वैसे ही जो सभी प्लैनेट्स हैं उनकी अपनी अपनी सैटेलाइट्स हैं, अपने अपने उपग्रह हैं। सो फ्रेंड्स, इन सभी को मिलकर बनता है सौर मंडल, सोलर सिस्टम, जो कि सूरज की एक हैप्पी फैमिली होती है, खुशहाल परिवार होता है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको प्लैनेट्स और सोलर सिस्टम अच्छे से समझ आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू है, write a short note on the making of the earth. So friends, इस क्वेश्चन में ये कहा गया है कि आप धरती के निर्माण यानी कि धरती कैसे बनी उसके बारे में थोड़ा सा लिखिए। तो चलिए देखते हैं। Long ago the earth and other planets were part of the sun. So friends, ये मैंने आपको पीछे भी बताया था कि एस्ट्रोनॉमर्स का बताना है कि बहुत पहले समय धरती और दूसरे ग्रह सूर्य का हिस्सा थे, सूर्य का अंश थे। Somehow small pieces of the sun moved away from it. So friends, किसी ना किसी तरह से सूरज के छोटे-छोटे टुकड़े उससे अलग हो गए, उससे दूर चले गए। One of these was our earth. और उन टुकड़ों में से एक टुकड़ा था जिसे हम धरती के नाम से जानते हैं। To begin with it was as hot as the sun. So friends, शुरुआत में जो धरती थी वो सूरज की तरह ही बहुत गर्म थी, but very slowly it began to cool. लेकिन जैसे ही धरती सूर्य से अलग हुई, धरती धीरे-धीरे ठंडी होने लगी। And then life began to appear on it. जैसे जैसे धरती ठंडी होती गई वैसे वैसे धरती पर जीवन दिखाई देने लगा। सो फ्रेंड्स, ये था कि किस तरह से पृथ्वी का निर्माण हुआ, पृथ्वी किस तरह से बनी। तो चलिए आगे देखते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, write a few words on the happy family of the sun. So friends, इस क्वेश्चन में ये कहा गया है कि सूर्य के खुशहाल परिवार पर, सूर्य की हैप्पी फैमिली पर कुछ शब्द लिखिए। तो इसका आंसर है, the sun has its own planets and the planets have their own satellites. So friends, जैसे कि आप सबको पता है कि सोलर सिस्टम में एट प्लैनेट्स हैं और उनके अपने-अपने उपग्रह हैं।
They all make happy families. और ये सब अपना एक खुशहाल परिवार बनाते हैं। They are called the solar system, जिसे सौर मंडल सोलर सिस्टम कहा जाता है। The meaning of the solar is related to the sun. So friends, solar का अर्थ होता है सूर्य से संबंधित, सन से related. The sun is the father of all the planets. जो सूरज है, जो सन है, वो सभी ग्रहों का पिता है, सभी प्लैनेट्स का फादर है। Therefore the whole group is called the solar system. इसीलिए पूरे समूह को सौर मंडल कहा जाता है, सोलर सिस्टम कहा जाता है। सो फ्रेंड्स, ये कुछ शब्द थे जो हमने सूरज के खुशहाल परिवार, सन की हैप्पी फैमिली पर लिखे हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको सभी क्वेश्चन आंसर्स अच्छे से समझ आ गए होंगे। सो फ्रेंड्स, इसी के साथ हमारा Lesson-7 The making of the earth complete होता है। अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। आप SATGURU INSTITUTE को टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। आप SATGURU INSTITUTE को इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching this video. Keep watching Satguru Institute.